हे गाइस, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। आज की वीडियो में राजस्थान जीके के 40 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके और ये सारे क्वेश्चन पहले के एग्जाम में पूछे गए। अगर आप लोग राजस्थान के किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वीडियो पूरा दिखेगा, आपके दो से तीन नंबर आराम से पक्के हो सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। जैसा ही मैं आपको दिखा देता हूं कि कनिष्ठ अनुदेशक इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक का जो एग्ज़ाम 2018 भर्ती का 23 दिसंबर 2019 को हुआ था और इसी पेपर के अंदर ये राजस्थान जीके के सारे क्वेश्चन आए थे। सारे अच्छे क्वेश्चन हैं, आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा और डेली प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, डेली आपको वीडियो मिलता रहेगा। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, राजस्थान की परवन सिंचाई योजना में निम्न में से किस जिले को लाभ होगा? परवन सिंचाई परियोजना का कौन से जिले को लाभ? तो कोटा को ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। सेकंड की हम बात करेंगे, कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य में संकटापन्न उड़न गिलहरियां मिलती है? कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य में उड़न गिलहरियां? ये कर, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो इजी क्वेश्चन है, ऑप्शन बी सीता माता अभ्यारण्य में। थ्री की हम बात करेंगे, कौन सा युग्म सही नहीं है? इन इन चारों का आपको मिलान करना है, यानी इन चारों में से जो सामने दिया गया है इनका पेयजल उपलब्ध क्षेत्र वो सही है या गलत है। कंवरसेन लिफ्ट नहर हो गया, गंदेली सहवा लिफ्ट नहर, राजीव गांधी लिफ्ट नहर और गजनेर लिफ्ट नहर। तो जल्दी से आप लोग आंसर बताइए। राजीव गांधी लिफ्ट नहर जैसलमेर ये गलत हो जाएगा और बाकी ये तीनों सही है। क्वेश्चन नंबर फोर की हम बात करेंगे, राजस्थान का वह जिला जो उत्तर प्रदेश है मध्य प्रदेश के साथ सीमा रखता है, कौन सा जिला यूपी और एमपी दोनों के साथ सीमा रखता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। धौलपुर इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की हम बात करेंगे, जिस नदी पे मेजा बांध बनाया गया है वो कौन सी नदी है? मेजा बांध किस नदी पे है? तो कोठारी नदी पे, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। आप लोग भी आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। डेगाना खाने राजस्थान के किस जिले के अंदर है? डेगाना खाने राजस्थान के नागौर जिले में, ऑप्शन डी इसका उत्तर रहेगा। सेवन की हम बात करेंगे, चांद बावड़ी राजस्थान के कौन से जिले में? बहुत ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, तो दौसा में, ऑप्शन बी। एट की हम बात करेंगे, राजस्थान में भीम सागर सिंचाई योजना कहाँ पे है? भीम सागर सिंचाई योजना झालावाड़ के अंदर है, option D. Question number nine की हम बात करेंगे, जैसलमेर जिले की मुख्य मवेशी की नस्ल का नाम बताइए। मुख्य मवेशी की नस्ल का नाम कौन सा है? थार पारकर, वहाँ पे थार पारकर नस्ल की पाई जाती है, ऑप्शन बी।
दस की हम बात करेंगे मरु विकास कार्यक्रम यानी डीडीपी का लागू कब किया गया? मरु विकास कार्यक्रम डीडीपी कब लागू किया गया? Question number ten, option B उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में। ग्यारह की हम बात करेंगे इंदिरा गांधी नहर की लंबाई, इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई आपसे पूछी जा रही है। तो मुख्य नहर की लंबाई जो 445 किमी, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर बारह की हम बात करेंगे वर्षा जल संरक्षण लाभप्रद है। वर्षा जल संरक्षण किसके लिए सबसे मुख्य रूप से लाभप्रद है? तो भूमि भूमिगत जो जल स्तर में सुधार लाने के लिए ऑप्शन सी। तेरह की हम बात करेंगे ऐश्वर्या तेल क्षेत्र किस जिले के अंदर है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, राजस्थान में तो बाड़मेर ही है, ऑप्शन सी। चौदह की हम बात करेंगे निम्न में से जो युग्म आपको दिए गए इनमें से सही उत्तर का जो आपको मिलान करना है। बलुई मृदा, लाल मृदा, काली मृदा और कच्छारी मृदा सामने इनके स्थान के नाम दिए गए, इनमें से मिलान आपको करना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन पे मेहनत भी लगती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए बलुई का हो जाएगा बीकानेर, जोधपुर और बाड़मेर। उसके अलावा लाल मृदा का हो जाएगा, लाल मृदा का बिल्कुल उदयपुर, और यहाँ पे देखा जाए तो उदयपुर और डूंगरपुर हो जाएगा। तो इस हिसाब से अगर हम ऑप्शन को देखें तो हमें एक उत्तर मिल जाएगा, क्योंकि पहले ही ऑप्शन से हमें उत्तर मिल रहा है, तो ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। पंद्रह की हम बात करेंगे राजस्थान में किस दिशा में वर्षा कम होती है, कौन सी दिशा में वर्षा सबसे कम होती है? तो दक्षिण दक्षिण और दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर, ऑप्शन डी। सोलह की हम बात करेंगे अरब सागर की ओर प्रवाहित होने वाली नदियों का चयन कीजिए। अरब सागर की तरफ कौन सी नदियाँ, बंगाल की खाड़ी की तरफ, ये दोनों क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, तो जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा। साबरमती, सोम, माही और लूनी, ये चारों नदियाँ जो अरब सागर की ओर प्रवाहित होती है। सेवनटीन की हम बात करेंगे, सूची वन और सूची टू दिया गया, अरावली के शिखर दिए गए और ऊंचाई मीटर में दी गई है, मिलान आपको करना है। ये प्रश्न इजी क्वेश्चन है, लेकिन टॉप आपको टेन चोटियों की लंबाई आपको जो ऊंचाई सॉरी ऊंचाई आपको पता होनी चाहिए, अक्सर एग्जाम में प्रश्न बनता है। अचलगढ़ हो जाएगा तेरह सौ अस्सी और तारागढ़ हो जाएगा आठ सौ तिहत्तर। तो यहाँ पे देखा जाए तो सेवनटीन का बी हो जाएगा उत्तर।
और खो का हो जाएगा 920 और बोहराज का हो जाएगा सात सौ बानवे, ऑप्शन बी उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 18 की हम बात करेंगे, रणकपुर जैन मंदिर का वास्तुकार कौन था? तो दीपा, ऑप्शन ए। 19 की हम बात करेंगे, चित्तौड़गढ़ दुर्ग के विजय स्तंभ का वास्तुकार। दोनों के देखिए, रणकपुर का भी पूछ लिया, चित्तौड़गढ़ का भी पूछ लिया, तो ऑप्शन सी जेता, चित्तौड़गढ़ का जो विजय स्तंभ है उसका वास्तुकार जेता था। ट्वेंटी की हम बात करेंगे, राजस्थान निर्माण के तीसरे चरण में संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन, तीसरे चरण का या फिर संयुक्त राजस्थान का जो उद्घाटन है वो जवाहरलाल नेहरू किया, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। ट्वेंटी बात करेंगे, किसके नेतृत्व में शेखावाटी किसान आंदोलन में महिलाओं ने भाग लिया था? किसके नेतृत्व में? तो किशोरी देवी, ऑप्शन ए उत्तर रहेगा। ट्वेंटी टू की हम बात करेंगे, विख्यात महिला समाज सुधारक छगन बेन राजस्थान के किस क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन ए जोधपुर से। ट्वेंटी सेवन की हम बात करेंगे, मत्स्य संघ की राजधानी निम्न में से किससे बनाया गया था? अलवर को बनाया गया था, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। और ट्वेंटी फोर की हम बात करेंगे, 1919 में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कहाँ पे की? देखिए राजस्थान सेवा संघ की स्थापना 1919 में हुई थी और ये कहाँ पे की गई, ये प्रश्न भी कई बार पूछा गया, वर्धा में की गई, ऑप्शन बी। ट्वेंटी फाइव की हम बात करेंगे, बेगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? बेगू किसान आंदोलन का जो नेतृत्व वो राम नारायण चौधरी ने किया था। ट्वेंटी सिक्स की हम बात करेंगे, कोटा में अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्वकर्ता कौन था? अट्ठारह सौ सत्तावन में जो कोटा में विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? जयदयाल और मेहराब खान ने, ऑप्शन बी इसका उत्तर रहेगा। विजय सिंह पथिक किस किसान आंदोलन से संबंधित थे? सॉरी, किस आंदोलन थे? तो किसान आंदोलन से, ऑप्शन बी। ट्वेंटी एट की हम बात करेंगे, हाड़ौती पठार कौन से प्रकार की मृदा पाई जाती है? हाड़ौती पठार में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो वहाँ पे काली मिट्टी है, ऑप्शन बी। ट्वेंटी नाइन की हम बात करेंगे, पूर्व दिशा में राजस्थान में चलने वाली हवाओं को क्या कहा जाता है? पूर्व दिशा में तो पूर्वई कहा जाता है, ऑप्शन ए। थर्टी की हम बात करेंगे, तारागढ़ पर्वत चोटी अरावली के निम्न क्षेत्रों में कौन से भाग में उत, उत्तरी, दक्षिणी, मध्य या पूर्वी? तारागढ़ जो चोटी है वो अरावली के कौन से भाग में है? तो ये मध्य भाग में, ऑप्शन सी। थर्टी वन की हम बात करेंगे, गोडवाड प्रदेश राजस्थान के किस वृहत भू आकृति विभाग का हिस्सा है? कौन से भू आकृतिक विभाग का गोडवाड प्रदेश हिस्सा है? तो ये पश्चिमी शुष्क प्रदेश का है, ऑप्शन ए।
थर्टी टू की हम बात करेंगे, निम्न में से कौन सा युगम सुमेलित नहीं है, गलत आपको बताना है। चंबल, पार्वती, लूनी, सुकड़ी, बनास, देखिए मुख्य नदी दिया गया और इनकी जो सहायक नदी का जो यहाँ पे क्रम दिया गया इनमें से गलत, तो बनास कुंटाल नहीं होगा, इसको छोड़ के बाकी तीनों सही है। थर्टी थ्री की हम बात करेंगे, ऊसर मृदा किसे कहते हैं? जहाँ पे खारी और लवण की, खारापन या लवण ज़्यादा हो, ऑप्शन ए। थर्टी फोर की हम बात करेंगे, यहाँ पे सूची वन और सूची टू दिया गया है, इनका मिलान आपको करना है। चिंकारा, गोडावन, खेजड़ी, मोर और ये क्या राष्ट्रीय पक्षी, पशु पक्षी, इनका मिलान आपको बताना है। तो थर्टी फोर का अगर देखा जाए तो चिंकारा हो जाएगा और राज्य पशु और गोडाउन हो जाएगा राज्य पक्षी, तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ऑप्शन ए हमें मिल जाएगा। खेजरी हो जाएगा जांटी और मोर हो जाएगा राज्य पक्षी, तो ऑप्शन ए उत्तर रहेगा। थर्टी फाइव की हम बात करेंगे, कृषि अनुसंधान केंद्र मंडोर कौन से कृषि जलवायु प्रदेश में स्थित है? कौन से कृषि जलवायु प्रदेश में? तो शुष्क पश्चिमी मैदान, ऑप्शन बी। छत्तीस की हम बात करेंगे, विश्व प्रसिद्ध ब्रह्मा मंदिर, विश्व फेमस राजस्थान में, जो पूरे भारत में एकमात्र ब्रह्मा मंदिर है, पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा फेमस जो कि पुष्कर के अंदर है, ऑप्शन बी पुष्कर अजमेर में। थर्टी सेवन की हम बात करेंगे, विजय मंदिर किला कहाँ पे? विजय मंदिर किला ये बयाना में, ऑप्शन सी बयाना भरतपुर। थर्टी एट की हम बात करेंगे, रणथंभौर प्रसिद्ध गणेश मेला कहाँ कब आयोजित किया जाता है? गणेश जी का मेला रणथंभौर में कब आयोजित किया जाता है? भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को, ऑप्शन बी। थर्टी नाइन प्रसिद्ध राजस्थानी लोक नृत्य की गुलाबों का संबंध किससे? गुलाबों का संबंध कौन से नृत्य से संबंधित है? थर्टी नाइन ऑप्शन बी कालबेलिया नृत्य से, ऑप्शन बी इसका उत्तर रहेगा। फोर्टी की हम बात करेंगे, लोक संगीत नृत्य नाट्य कौन सी विद्या पूर्वी राजस्थान से संबंधित है? पूर्वी राजस्थान से संबंधित तो नौटंकी हो जाएगा ऑप्शन बी। और फोर्टी वन क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट में बताना है। देखते कितने स्टूडेंट इसका सही उत्तर देते हैं। आप लोग कोशिश ज़रूर कीजिएगा कमेंट करने की, अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो भी आप लोग कोशिश ज़रूर कीजिएगा, और जो सही उत्तर देगा मैं नेक्स्ट वीडियो में उसका नाम भी लूँगा। निम्न में से कौन सा क्षेत्र ढूंढाड़ी बोली के लिए जाना जाता है? शेखावाटी, हाड़ौती, जयपुर, टोंक या मारवाड़। इजी क्वेश्चन है, लेकिन आप लोग कमेंट कीजिएगा। और लगातार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा एंड लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.